हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। जैसा कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय द्वारा पीजी कोर्सेज के परीक्षा परिणाम अभी तक जारी नहीं किए गए थे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आज हम जानेंगे कि किन किन विषयों के परिणाम जारी कर दिए गए हैं और आप लोग आसानी से उसे देख पाएंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय की, इसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे आएंगे और यहाँ पर देखेंगे कि लिखा हुआ है एग्जामिनेशन रिजल्ट। यहाँ पर रिजल्ट और मार्कशीट लिखा हुआ है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो इसका जो नेक्स्ट स्टेप है खुल करके आ जाता है। या आप directly rmlauexam dot co dot in से भी वेबसाइट को आप लॉगिन करके खोल सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि रिजल्ट 2022, रिजल्ट 2023 और यहाँ नीचे दिया गया है व्यू रिजल्ट 2024। यहाँ व्यू रिजल्ट 2024 पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो इसका एक नया इंटरफेस खुल करके आता है। इस नए इंटरफेस में जहाँ पर जो 2024 के परीक्षा परिणाम हैं वो दिखाए गए हैं। यहाँ आप देखेंगे ऊपर सबसे ऊपर लिखा हुआ है कि व्यू रिजल्ट 2024 और N E P O D D semester result U G P G 2024 यहाँ पर दिया गया है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखेंगे कि यू जी पी जी के जो रिजल्ट 2024 के हैं यहाँ पर आपको ये शो करेंगे। इसी में नीचे आप देखेंगे, यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि पीजी ऑल कोर्सेज सेमेस्टर 1 यहाँ पर दिया गया है और पीजी ऑल कोर्सेज सेमेस्टर 3। तो जैसा कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय द्वारा पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर के परीक्षा परिणाम पूरी तरीके से जारी कर दिए गए हैं। चाहे वो एमए, msc, mcom कोई भी आपका पाठ्यक्रम रहा है तो उसके परीक्षा परिणाम जारी किए गए हैं। आप अगर पीजी यहाँ फर्स्ट सेमेस्टर का देखना चाहते हैं तो इस पर जैसे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ देखेंगे ऊपर लिखा हुआ है कि हिंदी, यहाँ पर लिखा है एमए हिंदी लैंग्वेज और ह्यूमन यहाँ पर दिया गया। तमाम सारे यहाँ विषय जो एमए के हैं ऊपर दिखाए गए हैं। ठीक उसी के नीचे यहाँ से आप देखेंगे तो msc यहाँ से शो कर रहा है, msc के जो सब्जेक्ट हो आपको दिखाया गया है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप लोग अपना परीक्षा परिणाम देख सकते हैं। अगर आप पीजी कोर्सेज में आपने परीक्षा दिया था फर्स्ट सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर के लिए तो उनके परिणाम यहाँ से आप आसानी से देख पाएंगे। इसी तरीके से आप थर्ड सेमेस्टर का भी देख सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एमए के थर्ड सेमेस्टर के लिए दिया गया है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद क्या होता है कि व्यू रिजल्ट पर आपको क्लिक करना है। व्यू रिजल्ट पर क्लिक करने के बाद में आपसे रोल नंबर मांगेगा। रोल नंबर जैसे अपना यहाँ पर आप फिल करेंगे और शो रिजल्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका रिजल्ट यहाँ से शो कर जाएगा। तो इस तरीके से डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय द्वारा जो भी परीक्षा परिणाम पेंडिंग थे उनको आज फाइनली जो है जारी कर दिया गया है। अब आप सभी लोग अपना परीक्षा परिणाम आसानी से घर बैठे मोबाइल फ़ोन से देख सकते हैं। ये था आज का वीडियो जो परीक्षा परिणाम से जुड़ी हुई सूचनाएं थी। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।